और यूव न है, अगर आप इतना सा तեल डालोगे तो आप एक ककोरी सब्जी में डालके खा नहीं सकते योसरे दन आपको टोरेट जाना पड़ileak Одन continents लेकिन आउस एधिए इस तेल को का सबस्ढस, यह तेल है, छीक है तो क्या होगा हमाइज टबित्हरा होगी, लेकिन यह तेल एक ऐसा तेल है इसको अगर आप थेल ही ऐग डहकन पियेंगे अगर किसी को शूगर है वो खतब, हाई-वाइड है वो खतब, मोटापा है वो खतब, इसको सिर्फ आपके सामने ये पीकर दिखाऊंगे, इसमें कोई चिप्किपारा तहीं देवागे ये तेल बहुत जबर्दस्त है इस तेल के बहुत आइदे हैं इसको डेली आप एक धकन पीजिए एक धकन तेल में एक धकन पीएगे ना मत अगर आप पी भी नहीं रहे तो घर में खाना कराईए इसको रोटी भी घीरे कारे खाईए इसको आपको इतना पैस्ट लगेगा ये ओयल एक तरह से अम्रत है आपके भी तो मैं यह कहना चाहूंगी कि ये जो प्रोड़क्त है हमारे ये नेचरल तरीके से ये चावल की बुरी परत उसी है ना इससे बनाया जगता है और रिफाइन ली नए तरीके से इस ओयल को रिफाइन किया जाता है इसमें जो केमिकल भिलकुल भी नहीं होता है नेचरल सारे इसमें इंडिक्रेट्स होते हैं ये बहुत फाइदेवन होता है अगर इसी प्रकार से सारे प्रोड़क्त अपनी अपनी इंपनी क्वालिटी रखते हैं सारे प्रोड़क्त अपनी अपनी एहमियत है आप एक एक दो दो प्रोड़क्त यूज़ करिए इसलिए आप तो बैडी है